तो हम लोग क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पर आ गए हैं। इसमें हम लोग क्या करेंगे, फाइंडिंग लिमिट्स के सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर मैंने क्या किया हुआ है, यहाँ पर मैंने फॉर्मूले लिखे हुए हैं। कौन से फॉर्मूले? वो Theorems जो पहले से Proof होते हैं और हम लोग आगे यूज़ करते हैं। ये मैंने आपको बताया था जब हम लोग इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन कर रहे थे। ये पेज नंबर सेवन फिफ्टी फोर पर है, तो आप लोग ये वहाँ से देख सकते हैं। पहले तो इसको याद कर लें क्योंकि याद ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। मैंने यहाँ पर इसलिए लिखे हैं ताकि जब मैं यूज़ करूँ तो मैं बार बार पीछे बुक में ना जाऊँ, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैंने लिखे हुए हैं। यहाँ पर सबसे पहले हमारे पास जो क्वेश्चन है वो हमारे पास आता है टू प्लस, हाँ, यहाँ पर हमारे पास जो सीक्वेंस गिवन है वो है two plus zero point one power n given है। तो यहाँ पर हम लोग Theorem यूज़ करेंगे जो कि है Theorem फोर, ठीक है ना, Theorem फोर है। मैं यहाँ पर टी एच लिखूंगी तो आप फिर समझ जाइएगा। Theorem फोर है। यहाँ पर क्या बोल रहे थे कि पावर कोई भी हो एन की तो हम लोग उसको क्या कर सकते हैं, ज़ीरो के इक्वल ले सकते हैं। जब हमारे पास सीक्वेंस जो है वो है two plus zero point one power n, solution start करते हैं। तो जब हम लोग इस पर क्या करेंगे, लिमिट पुट करेंगे। लिमिट पुट करते हैं n goes to infinity, two plus ये Theorem से क्या आ जाएगा, ज़ीरो आ जाएगा। यहाँ पर आप लिख सकते हैं Theorem के लिए कि बाय लिमिट एन की एक्स की power n is equal to zero. तो हमारे पास क्या आ गया, हमारे पास टू आ गया विच इज़ कन्वर्जेंस, ठीक है ना। ये क्या हो गया, कन्वर्ज हो गया, इसको आप कन्वर्ज बोल दें। अब क्या होगा, अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं जो कि क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है। तो यहाँ पर हमारे पास सीक्वेंस गिवन है एन प्लस माइनस वन पे पावर एन है और नीचे एन है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे। सबसे पहले तो लिमिट पुट करते हैं और यहाँ पर क्या करते हैं, एन और एन जब डिवाइड होगा तो हमारे पास यहाँ पर अलग-अलग कर देते हैं, ठीक है ना। और लिमिट भी क्या करेंगे, अलग-अलग पुट करना स्टार्ट करेंगे, माइनस वन पावर एन। तो अगर हम लोग इन दोनों को देखें तो हमारे पास इन दोनों को, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, हमारे पास वन रह जाएगा, लिमिट करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। अब प्लस है, जब हम लोग इस पे लिमिट पुट करेंगे तो ये, जब भी किसी चीज़ पे पावर पे क्या होता है, ज़ीरो आता है, ज़ीरो बाय हमारे पास जब नीचे क्या होगा, इन्फिनिटी होगा, तो हमारे पास उससे क्या आ जाएगा, उससे हमारे पास आ जाएगा ज़ीरो। तो इसका आंसर क्या हो गया, वन, विच इज़ कन्वर्ज। तो ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन भी हमारे पास कन्वर्ज हो गया। तो यहाँ पर क्या है, हमारे पास सीक्वेंस गिवन है वन माइनस टू एन और डिवाइड की है वन प्लस टू एन से। तो सबसे पहले जब हम लोग इसमें लिमिट पुट करेंगे तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एन कॉमन लेंगे, ऊपर से भी एन कॉमन ले लेंगे, नीचे से भी एन कॉमन ले लेंगे। चलते हैं एन कॉमन लेते हैं, यहाँ पर हो जाएगा एन कॉमन लिया, वन डिवाइडेड बाय एन आ गया, माइनस टू हो गया, नीचे से भी एन कॉमन लेते हैं तो वन हो गया, वन डिवाइड बाय एन और प्लस टू हो गया, ठीक है। यहाँ से एन कैंसिल, यहाँ से एन कैंसिल। अब लिमिट पुट करते हैं, लिमिट पुट करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, one by infinity minus two, नीचे भी वन बाय इन्फिनिटी प्लस टू, ठीक है, ये हो गया plus two minus two. One by infinity से हमारे पास क्या आता है, हमारे पास आता है ज़ीरो, इस बात को ज़रूर याद रखें। तो यहाँ पर ज़ीरो माइनस टू हो जाएगा, यहाँ पर ज़ीरो प्लस टू हो जाएगा, हमारे पास इसका आंसर आ जाएगा माइनस वन, जो कि क्या हो गया, कन्वर्ज हो गया। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स हमारे पास सीक्वेंस है टू एन प्लस वन और नीचे डिवाइड में है वन माइनस थ्री और यहाँ पर अंडर स्क्वायर रूट है एन का। तो सबसे पहले लिमिट पुट करेंगे और एन, अ, जो स्क्वायर रूट है हमारे पास उसको कॉमन ले लेंगे। सबसे पहले ऊपर एन स्क्वायर कॉमन लेंगे तो हमारे पास क्या होगा, टू एन स्क्वायर बच जाएगा प्लस वन बाय इधर नीचे डिवीजन में हो जाएगा, ठीक है, ये हो गया हमारे पास। अब क्या होगा, अब हम लोग नीचे से भी एन, अ, स-, अ, जो स्क्वायर रूट है उसको कॉमन लेंगे तो हमारे पास वन बाय स्क्वायर रूट यहाँ पर आ जाएगा और माइनस थ्री हो जाएगा। इधर से तो हमने ये कैंसिल कर दिया। अब अगर हम लोग यहाँ पर लिमिट पुट करें तो हमारे पास इन्फिनिटी भी आ जाएगी, इन्फिनिटी बाई थ्री, जो कि हमारे पास क्या होता है, इन्फिनिटी होता है, और इन्फिनिटी हमारे पास क्या देती है, डाइवर्ज देती है। तो ये हमारे पास डाइवर्ज हो गया। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन पर हम आ गए हैं। यहाँ पर हमारे पास जो हाईएस्ट पावर है वो हमारे पास एन फोर है, तो हम क्या करेंगे, एन फोर को कॉमन लेंगे। सबसे पहले तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, लिमिट पुट करेंगे और यहाँ से एन फोर को कॉमन लेंगे। दूसरे पेन ले लेते हैं, एन फोर को कॉमन ले लिया मैंने, तो यहाँ पर क्या हो गया, one divide by N four हो गया, माइनस फाइव हो गया, ठीक है। अब अगर हम लोग नीचे से भी एन फोर को कॉमन लेंगे तो हमारे पास क्या बच जाएगा, one plus eight by N हो जाएगा हमारे पास। अब नेक्स्ट पेज पर चलते हैं, बल्कि यहीं पर लिख लेते हैं हम लोग। यहाँ पर ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, हमारे पास वन बाय एन फोर बच गया माइनस फाइव और one plus eight by N. तो अगर हम लोग यहाँ पर लिमिट पुट करेंगे तो वन बाय इन्फिनिटी हमारे पास क्या देता है, ज़ीरो देता है। तो यहाँ पर माइनस फाइव हो गया और यहाँ पर वन हो गया, यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाएगा, एट बाय इन्फिनिटी हमारे पास हो जाएगा ज़ीरो, तो यहाँ पर फाइव बाय वन हो गया। इसका आंसर क्या आ जाएगा, माइनस फाइव आ जाएगा, विच इज़ कन्वर्ज, ठीक है। तो कन्वर्ज की मैंने शॉर्ट स्पेलिंग लिख दी यहाँ पर, तो ये कन्वर्ज हो गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की तरफ। ट्वेंटी एट क्वेश्चन में हमें दी गई है एक सीक्वेंस जो कि है ए एन, यहाँ पर हमें दी गई है एन प्लस थ्री और नीचे दिया है N square plus five N plus six. तो इस क्वेश्चन में हम लोग क्या यूज़ करेंगे, यहाँ पर हम लोग फ्रैक्शन का फॉर्मूला यूज़ करेंगे ताकि हमारे पास जो क्वेश्चन है वो थोड़ा सा सिंप्लीफाई हो जाए। सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिमिट पुट करेंगे और फ्रैक्शन या फिर आप इसको फर्स्ट एंड लास्ट फॉर्मूले से भी यूज़ कर सकते हैं। तो हमारे पास आ जाएगा एन बाई थ्री, इस पर हम लोग फार्मूला यूज़ करेंगे तो हमारे पास नीचे आ जाएगा एन प्लस थ्री और एन प्लस टू। तो यहाँ पर जैसे कि हम देख सकते हैं ये हमारे पास कैंसिल हो रहा है, लिमिट हमारे पास किस चीज़ पे लगेगी, one by N plus two पर, और जिससे हमारे पास क्या आएगा, वन बाय इन्फिनिटी से क्या आता है हमारे पास ज़ीरो आता है, और ज़ीरो हमारे पास क्या हो जाता है, कन्वर्ट्स। अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
तो इस क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, इधर हमने नीचे फ्रैक्शन यूज़ किया था, या फिर हम लोग इसको फर्स्ट एंड लास्ट मेथड बोल सकते हैं, या फिर ए स्क्वायर का फॉर्मूला जो होता है a square plus two a b plus b square, वो भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर हम लोग ऊपर यूज़ करेंगे। तो जब हम लोग इसको सिंप्लीफाई करेंगे, यहाँ पर लिमिट पुट करते हैं, तो यहाँ पर हमारे पास क्या आ जाएगा, n minus one, n minus one, ठीक है, और नीचे हमारे पास ऑलरेडी एक एन माइनस वन गिवन है। हम क्या करेंगे, एक एक को कैंसिल कर देंगे, लिमिट हो जाएगी हमारे पास एन माइनस वन पे। इससे हमारे पास क्या आएगा, इन्फिनिटी आ जाएगी। इन्फिनिटी हमेशा हमें क्या देती है, डाइवर्ज सीक्वेंस देती है। तो ये डाइवर्ज हो गया। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।